नमस्कार दोस्तों, आज का ये जो अपडेट है इसमें STAFF NURSE की पोस्ट के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मैं आपके साथ यहाँ पर डिस्कस करने वाला हूँ। जैसा कि आप सभी लोग को यहाँ पे मालूम है, मध्य प्रदेश शासन में स्वास्थ्य विभाग के अंतर्गत ग्रुप फाइव का एग्जाम यहाँ पे होने वाला है। इसमें STAFF NURSE की वैकेंसी भी रहेंगी। तो जो क्वेश्चंस आज मैं आपके साथ यहाँ पे डिस्कस करूंगा महत्वपूर्ण यहाँ पे रहने वाले हैं, इनके आने की काफ़ी ज़्यादा उम्मीद यहाँ पे रहेगी। तो बिल्कुल यहाँ पर समय व्यर्थ नहीं करते हैं, सीधे से बढ़ जाते हैं अपने पहले सवाल की ओर। तो दोस्तों देखिए, पहला प्रश्न आप सभी लोगों से हमें पूछा जा रहा है, the most common type of leukaemia seen in children is called. तो दोस्तों देखिए, चिल्ड्रन में सबसे कॉमन टाइप का ल्यूकेमिया यहाँ पे कौन सा यहाँ पे पाया जाता है? तो दोस्तों देखिए, इसका जो राइट आंसर है एक्यूट लिम्फोब्लास्टिक ल्यूकेमिया इसको यहाँ पे बोलते हैं। ऑल इस टर्म को यहाँ पे नाम यहाँ पे दिया जाता है। ऑप्शन नंबर वन जो है इसका यहाँ पे सही विकल्प यहाँ पे रहेगा। अब बढ़ जाते हैं अपने अगले सवाल की ओर। दोस्तों देखिए, अगला प्रश्न आप सभी लोगों से यहाँ पे पूछा जा रहा है, काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण सवाल है। और देखिए पूछा जा रहा है peg cells are seen in the, तो पेग सेल्स देखिए कहाँ पे ये पाई जाती हैं, कहाँ पे ये देखी जाती हैं। तो दोस्तों देखिए, पेग सेल्स की जो लोकेशन है फेलोपियन ट्यूब्स में यहाँ पर रहती है। फेलोपियन ट्यूब्स इसका यहाँ पर राइट आंसर है। ऑप्शन नंबर टू इसका यहाँ पे सही विकल्प यहाँ पे रहेगा। अब बढ़ जाते हैं अपने अगला जो यहाँ पे देखिए सवाल है, पूछा जा रहा है the condition where the uterus turns inside out is called. तो दोस्तों देखिए, उस कंडीशन के बारे में जानकारी देनी है जिसमें देखिए यूट्रस टर्न्स इनसाइड आउट है। और देखिए इस टर्म को यहाँ पे क्या बोला जाता है, यूटेराइन इन्वर्जन इसको यहाँ पे बोला जाता है। ऑप्शन नंबर वन जो है यहाँ पे इसका सही विकल्प यहाँ पे रहेगा। ये टर्म आप लोग यहाँ पे याद रखें। अब बढ़ जाते हैं अपने अगले सवाल की ओर। दोस्तों देखिए, अगला सवाल है, पूछा जा रहा है the presence of stones in the urinary tract is called. तो दोस्तों देखिए, यूरिनरी ट्रैक्ट में स्टोन का प्रेजेंस जब यहाँ पे पाया जाता है तो उसको देखिए क्या बोलते हैं। तो दोस्तों देखिए, इसका जो राइट आंसर है यूरोलिथाइसिस इसको यहाँ पे बोलते हैं। और ऑप्शन नंबर थ्री इसका यहाँ पे सही विकल्प यहाँ पे रहेगा। इस टर्म को आप लोग यहाँ पे याद रखें, इंपॉर्टेंट सवाल है। अब बढ़ जाते हैं अपने अगले प्रश्न की ओर। दोस्तों देखिए, अगला प्रश्न है, पूछा जा रहा है the voice box is known as. तो दोस्तों देखिए, वॉइस बॉक्स को और यहाँ पे क्या कहा जाता है, देखिए लैरिंग्स है, या फिर देखिए डायफ्रैग्म है, या फिर देखिए ब्रोंकियोल्स है, या फिर देखिए फेरिंग्स है। तो दोस्तों देखिए, इसका जो राइट आंसर है वॉइस बॉक्स को देखिए लैरिंग्स यहाँ पे बोला जाता है। ऑप्शन नंबर वन जो है इसका यहाँ पे सही विकल्प यहाँ पे रहेगा। अब बढ़ जाते हैं अपने अगले प्रश्न की ओर। दोस्तों देखिए, अगला सवाल पूछा जा रहा है what is the minimum possible score of Glasgow coma scale. तो ग्लासगो कोमा स्केल का कम से कम पॉसिबल स्कोर आपको यहाँ पे बताना है। और दोस्तों देखिए, इसका जो राइट आंसर है तीन यहाँ पे रहेगा। और कम से कम पॉसिबल स्कोर जो यहाँ पे रहता है ग्लासगो कोमा स्केल का तीन यहाँ पे पाया जाता है। ऑप्शन नंबर वन जो है सही विकल्प यहाँ पे रहने वाला है। अब बढ़ जाते हैं अपने अगले सवाल की ओर।
दोस्तों देखिए अगला प्रश्न है, पूछा जा रहा है which of the following drugs is used for the dilation of pupil. तो प्यूपल के डायलेशन के लिए कौन सी ड्रग यहाँ पे इस्तेमाल यहाँ पे की जाती है? और दोस्तों देखिए इसका जो राइट आंसर है ट्रॉपिकामाइड इसको यहाँ पे बोलते हैं। ऑप्शन नंबर वन इसका यहाँ पे सही विकल्प यहाँ पे रहेगा। ट्रॉपिकामाइड जो यहाँ पे ड्रग रहती है प्यूपल के डायलेशन में यहाँ पे इस्तेमाल यहाँ पे की जाती है। अब बढ़ जाते हैं अपने अगले सवाल की ओर। दोस्तों देखिए अगला प्रश्न है, पूछा जा रहा है after a renal transplant the rejection that occurs within minutes is called. तो दोस्तों देखिए रेनल ट्रांसप्लांट के बाद रिजेक्शन जो यहाँ पे पाया जाता है कुछ ही मिनटों में, इसको यहाँ पे क्या बोला जाता है? तो दोस्तों देखिए हाइपर एक्यूट रिजेक्शन इसको यहाँ पे नाम यहाँ पे दिया जाता है। और ये टर्म भी आप लोग यहाँ पे याद रखें, काफ़ी इंपॉर्टेंट सवाल है। अब बढ़ जाते हैं अपने अगले सवाल की ओर। दोस्तों देखिए अगला प्रश्न है, पूछा जा रहा है हेमोफीलिया is associated with. तो दोस्तों देखिए क्रोमोसोम्स के बारे में इंफॉर्मेशन देनी है और हीमोफीलिया जो होता है किससे ये जुड़ा हुआ यहाँ पे रहता है, कौन से क्रोमोसोम से यहाँ पे जुड़ा हुआ रहता है, एसोसिएट होता है। तो दोस्तों देखिए बताना चाहता हूँ एक्स क्रोमोसोम से ये जुड़ा हुआ रहता है, एसोसिएट होता है। और ऑप्शन नंबर फोर जो है यहाँ पे इसका सही विकल्प यहाँ पर रहेगा, राइट आंसर यहाँ पे रहने वाला है। दोस्तों देखिए अगला प्रश्न है, पूछा जा रहा है tonometry is the method of measuring the. तो देखिए टोनोमेट्री जो यहाँ पे मेथड है मेजर यहाँ पे किया जाता है, किसको मेजर यहाँ पे किया जाता है? इंट्रा ऑक्यूलर प्रेशर को देखिए यहाँ पे मेजर किया जाता है टोनोमेट्री मेथड की मदद से। ऑप्शन नंबर थ्री इसका यहाँ पे सही विकल्प यहाँ पे रहने वाला है। अब बढ़ जाते हैं अपने अगले सवाल की ओर। दोस्तों देखिए अगला सवाल है which of the following enzymes converts fats into fatty acid and glycerol. तो दोस्तों देखिए कौन सा एंजाइम जो है कन्वर्ट करता है फैट को फैटी एसिड और ग्लिसरॉल में। तो दोस्तों देखिए इस एंजाइम का नाम लाइपेज है और लाइपेज एक ऐसा एंजाइम है जो कि देखिए कन्वर्ट कर देता है फैट को फैटी एसिड में और यहाँ पे ग्लिसरॉल में। तो ऑप्शन नंबर फोर जो है इसका यहाँ पे सही विकल्प यहाँ पे रहने वाला है। बढ़ जाते हैं अपने अगले सवाल की ओर। दोस्तों देखिए अगला सवाल है the cell mediated immunity is carried out by. तो देखिए सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी जो होती है किसके द्वारा ये कैरिड आउट होती है? तो टी लिम्फोसाइट्स की मदद से ये कैरिड आउट होती है। ऑप्शन नंबर टू जो है यहाँ पे सही विकल्प यहाँ पे रहने वाला है। अब बढ़ जाते हैं अपने अगले सवाल की ओर। दोस्तों देखिए अगला यहाँ पे जो सवाल है which of the following is glandular tissue cancer. तो देखिए आपको यहाँ पे ऑप्शन दिए जा रहे हैं, इसका जो राइट आंसर है एडिनोकार्सिनोमा इसको यहाँ पे बोलते हैं। और एडिनोकार्सिनोमा जो है ग्लैंडुलर टिश्यू कैंसर है। और देखिए यही आपसे यहाँ पे पूछा जा रहा था, चार ऑप्शन आपको यहाँ पे दिए गए थे। ऑप्शन नंबर टू जो है इसका सही विकल्प यहाँ पे रहेगा। अब बढ़ जाते हैं अपने अगले सवाल की ओर।
दोस्तों देखिए अगला प्रश्न है, पूछा जा रहा है the loss of ability to recognise object is called. तो दोस्तों देखिए वस्तुओं को पहचानने की क्षमता को खो देना, इस टर्म को आपको यहाँ पे क्या कहना है? तो दोस्तों देखिए इसका जो राइट आंसर है एग्नोसिया इसको यहाँ पे कहते हैं। इसमें देखिए वस्तुओं को यहाँ पे पहचानने की क्षमता को यहाँ पे इंसान यहाँ पे खो देता है और यहाँ पे एग्नोसिया इस टर्म को यहाँ पे नाम दिया जाता है। ऑप्शन नंबर फोर जो है इसका यहाँ पे सही विकल्प यहाँ पे रहेगा। अब बढ़ जाते हैं अपने अगले सवाल की ओर। दोस्तों देखिए पूछा जा रहा है अगला सवाल, diabetes insipidus is caused by the deficiency of which of the following hormones. तो देखिए कौन से हार्मोन की कमी से डायबिटीज़ इंसिपिडस जो है यहाँ पे हो जाती है, कॉज्ड यहाँ पे होती है। तो दोस्तों देखिए इसका जो राइट आंसर है एंटीड्यूट्रिक है और एंटीड्यूट्रिक जो हार्मोन है, हार्मोन है और इसकी डिफिशियंसी से जो है, इसकी कमी से डायबिटीज़ इंसिपिडस यहाँ पे हो जाती है। अब बढ़ जाते हैं अपने अगले प्रश्न की ओर। दोस्तों देखिए पूछा जा रहा है अगला प्रश्न, which of the following drugs is a proton pump inhibitor. तो दोस्तों देखिए प्रोटोन पंप यहाँ पे जो इनहिबिटर है कौन सी ड्रग यहाँ पे है? तो दोस्तों देखिए पेंटोपैराजोल है और देखिए पेंटोपैराजोल जो यहाँ पे जो ड्रग है प्रोटोन पंप यहाँ पे इनहिबिटर है और ऑप्शन नंबर थ्री जो है इसका यहाँ पे सही विकल्प यहाँ पे रहेगा। और देखिए काफ़ी इंपॉर्टेंट सवाल है और ये सवाल यहाँ पे रिपीट हो सकता है। अब बढ़ जाते हैं अपने अगले प्रश्न की ओर। दोस्तों देखिए पूछा जा रहा है calories generated per gram of fat is approximately. तो दोस्तों देखिए कैलोरीज जो यहाँ पे देखिए जनरेट होती हैं प्रति ग्राम जो यहाँ पे फैट यहाँ पे जो रहता है और देखिए अप्रॉक्स यहाँ पे कितनी रहती हैं, नौ किलोग्राम कैलोरीज यहाँ पे जो रहती हैं। इसका यहाँ पे राइट आंसर है ऑप्शन नंबर फोर, नाइन के कैलोरीज। तो ये जो है इसका यहाँ पे सही विकल्प यहाँ पे रहेगा। अब बढ़ जाते हैं अपने अगले प्रश्न की ओर। दोस्तों देखिए अगला सवाल है, पूछा जा रहा है आप सभी लोगों से, which of the following trace element is essential for the synthesis of insulin. तो देखिए इंसुलिन के सिंथेसिस में कौन सा यहाँ पे ट्रेस एलिमेंट यहाँ पे महत्वपूर्ण है, एसेंशियल है। तो दोस्तों देखिए बताना चाहता हूँ जिंक इसका यहाँ पे राइट आंसर यहाँ पे रहने वाला है। और देखिए जिंक जो है काफ़ी रोल यहाँ पे प्ले करता है और इंसुलिन को सिंथेसिस होने में। और देखिए ट्रेस एलिमेंट यहाँ पे जो है जिंक यहाँ पे रहेगा। ऑप्शन नंबर थ्री इसका यहाँ पे सही विकल्प यहाँ पे रहने वाला है। अब बढ़ जाते हैं अपने अगले सवाल की ओर। दोस्तों देखिए पूछा जा रहा है which of the following nutrients provide energy to the body. तो दोस्तों देखिए कौन सा न्यूट्रिएंट जो है आपको ऑप्शन में जो दिया गया है यहाँ पे देखिए बॉडी को देखिए एनर्जी प्रोवाइड कराता है। तो दोस्तों देखिए फैट इसका यहाँ पे राइट आंसर यहाँ पे रहने वाला है और ऑप्शन नंबर वन जो है सही विकल्प यहाँ पे रहेगा। अब बढ़ जाते हैं अपने अंतिम जो प्रश्न है जो मैंने यहाँ पे इंक्लूड किया है।
दोस्तों देखिए पूछा जा रहा है which of the following digestive enzymes present in gastric juice is primarily responsible for breakdown proteins. तो दोस्तों देखिए आपको डाइजेस्टिव एंजाइम के बारे में जानकारी देनी है, जो कि देखिए गैस्ट्रिक जूस में यहाँ पे पाया जाता है, प्रेजेंट होता है और देखिए रिस्पॉन्सिबल है ब्रेकडाउन होने में प्रोटीन्स को। तो दोस्तों देखिए इसका जो राइट आंसर है पेप्सिन यहाँ पे रहेगा। ऑप्शन नंबर टू जो है इसका यहाँ पे सही विकल्प यहाँ पे रहने वाला है। तो दोस्तों देखिए ये 20 सवाल मैंने आपके साथ यहाँ पे डिस्कस किए हैं Staff NURSE की पोस्ट के लिए और उम्मीद करता हूँ सेशन आपको यहाँ पर समझ में आ गया होगा और जो भी सवाल मैंने आपको यहाँ पे बताए हैं और ये आपको यहाँ पे इन्फॉर्मेशन मिल गई होगी। कुछ ना कुछ जानकारी अगर आपको यहाँ पे इस वीडियो से मिली है तो लाइक करें इस वीडियो को। सबसे पहले इस वीडियो को यहाँ पे लाइक करें, इस मेहनत को लाइक जरूर करें। कमेंट बॉक्स में कोई भी डाउट है, कोई भी सवाल है, आप सभी लोग हमसे यहाँ पे पूछ सकते हैं और ये अपडेट आपको यहाँ पे पसंद आया या फिर नहीं आया और देखिए आगे के क्वेश्चंस की सेट्स की इन्फॉर्मेशन चाहते हैं या फिर नहीं चाहते हैं तो ये सारी जानकारी आप लोग अपना यहाँ पे फीडबैक के तौर पे कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें। बहुत ही अच्छा लगता है जब आपका यहाँ पे फीडबैक आपका यहाँ पे आता है। और दोस्तों देखिए आप सभी लोग को बताना चाहता हूँ, इससे पहले के सेट आप लोग यहाँ पे ज़रूर देख के जाएँ। अगर आप लोग देखिए Staff NURSE की परीक्षा देने जा रहे हैं तो नौ वीडियो का सेट ऑलरेडी मैं आपको यहाँ पे प्रोवाइड करा चुका हूँ। इसकी जानकारी इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक आपको मैंने प्रोवाइड करा दी है। नौ वीडियोस आप लोग यहाँ पे वॉच कर लें, काफ़ी हेल्प आपको यहाँ पे मिलने वाली है, काफ़ी सवाल आपको यहाँ पे रिपीटेड मिलेंगे आपकी परीक्षा में। और दोस्तों आगे के क्वेश्चंस की सेट्स की इन्फॉर्मेशन इसी तरीके से आगे चाहते हैं तो अभी चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो वीडियो के नीचे जाएँ, सब्सक्राइब के रेड बटन को यहाँ पे क्लिक कर लें और स्टाफ नर्सेज के आगे के क्वेश्चंस के सेट्स की इन्फॉर्मेशन इसी तरीके से आगे पाते रहते हैं। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। Thank you so much.